Okay, I will destroy humans.
I will destroy humans.
अभी आपने जो क्लिप देखा वो एक Artificial Intelligence का एक इंटरव्यू में दिया गया जवाब था। इस ए आई को सोफिया नाम से जाना जाता है। इस रोबोट को लोगों से बातचीत करने के लिए बनाया गया था। ऐसा कहा जाता है कि ये एक ऐसी पहली रोबोट थी जिसे सऊदी अरब की सिटीजनशिप मिली थी। इसको बनाने का मेन रीज़न था कि ये लोगों को मेडिकल थेरेपी दे सके और अपनी समझ से लोगों से बातें कर सके। जब एक डेमो इंटरव्यू में सोफिया से पूछा गया कि क्या आप इंसानों को मारना चाहती हो, तो उसने जवाब दिया,
I will destroy humans.
मतलब हाँ, मैं मारना चाहती हूँ। इस बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है क्योंकि ये अपने दिमाग से सोचकर ये बातें कह रही है। सिर्फ यही नहीं बल्कि इसके जैसे कई एग्जाम्पल हैं जिससे यह आशंका होती है कि अगर इसी तरह टेक्नोलॉजी आगे बढ़ती गई तो वह दिन दूर नहीं जब Artificial Intelligence ह्यूमंस पर राज करेंगे। इसके पहले ऐसा इंसिडेंट दो हज़ार दस में देखने को मिला था जब bina forty eight को डेवलप किया गया। यह रोबोट लोगों को देख सकती थी और इंसानों की तरह सोच भी सकती थी। जब इस Artificial Intelligence का कन्वर्सेशन कराया गया तब वह हर बात को न्यूक्लियर मिसाइल की तरफ ले जाती थी और उस कन्वर्सेशन में उसने कहा,
I think I would do a great job as ruler of the world. I just need the chance to prove myself and taking over the nuclear weapons of the world.
मतलब वह न्यूक्लियर मिसाइल को टेक ओवर करना चाहती थी जिससे वह वर्ल्ड के सारे गवर्नमेंट को टेक ओवर कर सके। शायद यही रीज़न है कि एलॉन मस्क कहते हैं कि Artificial Intelligence हमारे लिए न्यूक्लियर वेपन से भी ज़्यादा घातक सिद्ध हो सकता है। इसलिए इंसानों का इसे बिना किसी रोक टोक के डेवलप करना किसी खतरनाक राक्षस को जन्म देने के बराबर होगा। इन Artificial Intelligence की डिसीजन लेने की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है। जैसे हम ह्यूमंस की decision capacity one thousand operation per second speed से प्रोसेस करते हैं, वहीं पर artificial intelligence device almost ten billion operation per second की स्पीड से प्रोसेस करते हैं। फॉर एग्जाम्पल दो हज़ार सत्रह में डीप माइंड अल्फागो नाम की Artificial Intelligence ने वर्ल्ड के बेस्ट चेस प्लेयर को चुटकियों में हरा दिया। इस Artificial Intelligence रोबोट में चेस खेलने के लिए प्रोसेस डाटा को फीड भी नहीं किया गया था, लेकिन फिर भी इस Artificial Intelligence रोबोट ने इंटरनेट की सहायता से कुछ ही समय में चेस में महारत हासिल कर लिया और इस कदर ट्रेंड हो गया कि वह पहले ही पता लगा लिया कि सामने वाला क्या मूव खेल सकता है और उसमें अपने आप को कैसे तैयार करना है। अब इतने बड़े एग्जाम्पल के बाद आपको क्या लगता है? अब मान लीजिए कि आने वाले समय में हम एक एडवांस और पावरफुल ए आई रोबोट बना लेते हैं और गलती से वह हमारे कंट्रोल से बाहर चला जाता है, तो उसे अगर हम ह्यूमन से खतरा महसूस होता है तो वह अपने आप को हमेशा तैयार रखेगा और ये भी हो सकता है कि हमारे ही वेपन्स को हमारे ही अगेंस्ट यूज़ करे।
वैसे तो ऐसे इंसिडेंट से रिलेट करके इन फ्यूचर ऐसा इमेजिनेशन करना गलत भी हो सकता है, क्योंकि हो सकता है कि इनको बनाते समय इनके मैकेनिज्म या फिर इनकी कोडिंग में कुछ मिस्टेक्स हो गई हो और इसी गलती की वजह से ऐसा रिजल्ट सामने आया हो। इसलिए ऐसा डायरेक्टली कहना तो गलत होगा कि एआई ह्यूमंस के लिए खतरा है, क्योंकि टेस्ला कार में ऑटो ड्राइव एआई सिस्टम कई बार लोगों की जान भी बचाई है। अगर हम अपनी पर्सनली बात करें तो हमारे ओपिनियन से हमें कभी भी एआई को सर्वाइवल के लिए बनाना ही नहीं चाहिए, बल्कि हमें उनकी कोडिंग इस तरह से करनी चाहिए कि हमेशा उनका मैकेनिज्म क्रिएटेड रहे, ताकि ह्यूमंस के ऑर्डर या उनकी सेफ्टी को बाईपास ना कर सके। इस टॉपिक्स पर आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर लिखें और साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।